अस्सलाम वालेकुम आज हम बनाएँगे चिकन के समोसे। इसके लिए 400 ग्राम चिकन ली हुई है, इसे बॉईल करके रखा हुआ है। इसकी रेसिपी मैंने डाली हुई है, आप चाहें तो इसे देख सकते हैं। यहाँ पे हमने एक बर्तन में तेल लिया हुआ है, थ्री टेबल स्पून। अभी इसी में हम वन टेबल स्पून अदरक लहसुन का पेस्ट डालेंगे, ऐसे दो मिनट तक अच्छे से भुनेंगे, कच्चापन दूर होने तक। अभी इसमें हम एक चिकन क्यूब डालेंगे, इसे भी अच्छे से भुनेंगे। यहाँ पे हम चिकन के रेशे डालेंगे। इसमें मैंने दो हरी मिर्च बारीक काट के डाली हुई है और वन टीस्पून काली मिर्च पाउडर डाली हुई है। इसे भी अच्छे से मिक्स करेंगे। यहाँ पे हम दो गाजर लिए हुए, इसे खीस के रखा हुआ है, मीडियम साइज़ के गाजर है। और यहाँ पे दो शिमला मिर्च ली हुई है, बारीक कटी हुई एकदम चॉप, इसे भी इसमें हम डालेंगे। और यहाँ पे हमने हरी धनिया ली हुई है, एक मुट्ठी, इससे इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है, इसको भी हम डालेंगे इसी में। और हमको नमक नहीं डालना है पहले, अभी इसे हम अच्छे से मिक्स करेंगे क्योंकि चिकन बॉईल करते वक्त भी हमने नमक का इस्तेमाल किया हुआ है और हमने इसमें चिकन क्यूब का भी इस्तेमाल किया हुआ है और हमको चीज़ भी डालनी है, तो पहले हम नमक नहीं डालेंगे, टेस्ट के अकॉर्डिंग हम बाद में नमक डालेंगे। और तीखे का इस्तेमाल आप अपने हिसाब से करें। यहाँ पे पाँच मिनट तक मैंने इसे इस तरीके से पकाया हुआ है। अब इसे हम नीचे उतारेंगे और इसमें चीज़ खीसेंगे। चीज़ से इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है। इस तरीके से हमको चीज़ को खीसना है। यहाँ पे चीज़ हमारी खिस के रेडी हो गई है। इसे हम अच्छे से मिक्स करेंगे और ठंडा होने के बाद इसके हम समोसे तैयार करेंगे। यहाँ पे ये अच्छे से ठंडा हो गया है। यहाँ पे मैंने समोसे की पट्टी ली हुई है, रेडीमेड मिलती है, हर जगह अवेलेबल रहती है। देखो बनाने का तरीका मैं बता रही हूँ। यहाँ पे हमने मैदे के आटे का घोल तैयार किया हुआ है। आप चाहे तो गेहूँ के आटे से भी घोल तैयार कर सकते हैं। इस तरीके से हमको पट्टी लेना है और इसे फोल्ड करना है। देखो मैं वापस से आपको बता रही हूँ, इस तरीके से हमको फोल्ड करना है और नीचे के हिस्से में हम मैदे का घोल लगाएँगे ताकि जो समोसा है वो अच्छे से पैक हो जाएगा, खुलेगा नहीं और अंदर तेल भी नहीं जाएगा। इसमें भी हम बैटर डालेंगे वन टेबल स्पून इतना, और हम इसको इस तरीके से डालेंगे ताकि नीचे भी अच्छे से जाए। अभी इसे हम पैक करेंगे। ध्यान रहे इसे पैक अच्छे से करना है, नहीं तो इसमें तेल चला जाएगा। एक बार इस तरीके से करेंगे, फिर और एक बार इस तरीके से इसे फोल्ड करेंगे और लास्ट में जो है इस पर हम मैदे का घोल लगाएँगे और इसे भी अच्छे से पैक करेंगे। देखो कितने अच्छे से समोसा बन के हमारा रेडी हो गया है। इसी तरीके से हम सारे समोसे तैयार करेंगे। यहाँ पे हमारे समोसे तैयार हो गए बन के। इसे आप स्टोर भी करके फ्रिज में रख सकते हैं। यहाँ पे हमने तेल लिया हुआ है, तेल हमारा अच्छे से गर्म हो गया है। अभी इसमें हम तीन तीन करके समोसे डालेंगे और इसे गोल्डन फ्राई होने तक रख देंगे। एक तरफ से हो गया, अब इसे हम पलटाएंगे।
इसे अच्छे से फ्राई करना है हमको। देखो ये अच्छे से फ्राई करके रेडी हो गए। इसका कलर कितना अच्छा है माशाल्लाह। ये खाने में भी बहुत टेस्टी है, बनाना भी बहुत आसान है। आप भी बनाएं, आप भी ट्राई करें और मुझे कमेंट में बताना आप लोग को मेरी रेसिपी कैसी लगी।
Hi friends, अगर आपको मेरे मम्मा की ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो हमारी वीडियो को like kare, share kare और हमारे channel को subscribe करें। Thanks for watching.